Hello friends, myself Ravi Bhardwaj and you are watching my YouTube channel Technical Notes, जिसमें हम कंप्यूटर साइंस और इंजीनियरिंग के सारे technical notes प्रोवाइड कराते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया है तो Subscribe बटन पर क्लिक करके technical notes को Subscribe कर लें और लेटेस्ट नोटिफिकेशंस को प्राप्त करने के लिए बेल के आइकॉन को भी प्रेस कर दें। सो फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं java वीडियो ट्यूटोरियल सीरीज के आज के इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम लोग डिस्कस करेंगे मेथड्स के क्रिएशन और मेथड्स के एग्जीक्यूशंस के बारे में। सो फ्रेंड्स, आज हम लोग देखेंगे कि मेथड्स को हम लोग कितने टाइप से क्रिएट कर सकते हैं और उनके एग्जीक्यूशंस की कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स को समझेंगे। देखिए, जैसे कि यहाँ पर आपको बताया हुआ है we can create methods in two way, मतलब हम मेथड्स को दो प्रकार से क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि फर्स्ट यहाँ जो है बताया हुआ है मेथड्स क्रिएटिंग विथ body और एक होता है मेथड्स क्रिएटिंग without body. मतलब मेथड्स को हम लोग उसके body के साथ क्रिएट कर सकते हैं, बिना body के भी मेथड्स को क्रिएट कर सकते हैं। तो फर्स्ट देखते हैं मेथड्स क्रिएट विथ body. देखिए, जैसे कि यहाँ बताया हुआ है कि the process to creating methods with body is called method definition. मतलब अगर आप किसी method को क्रिएट करते हैं जहाँ पर उस method का body भी होता है तो उस प्रोसेस को हम लोग method डेफिनेशन बोलते हैं। ठीक है, जैसे कि देखिए यहाँ सिंटैक्स के थ्रू आपको उसको समझ में आएगा अच्छे से। और यहाँ पर देखिए, पहले होता है एक्सेसिबिलिटी मॉडिफायर, then modifier, उसके बाद होता है रिटर्न टाइप, then method का नाम, then parameters. यहाँ सेमी कॉलन नहीं लगता है जब हम किसी चीज़ को डिफाइन करते हैं, ठीक है, तो वहाँ पर हम सेमी कॉलन नहीं लगाते हैं। ठीक है, देखिए उसके बाद यहाँ पर method का body स्टार्ट होगा करली ब्रैकेट के थ्रू, then method का body क्लोज हो जाएगा और यहाँ बीच में हम लोग जो भी method का लॉजिक होगा उसको यहाँ पर डिफाइन करते हैं। तो जो method एक्सेसिबिलिटी मॉडिफायर और जो मॉडिफायर होता है वो ऑप्शनल होता है, हम प्रोग्राम में ज़रूरत के अनुसार यूज़ कर सकते हैं या तो आप नहीं भी यूज़ कर सकते हैं। साथ ही method की क्लोजिंग में आप यहाँ पर सेमी कॉलन होता है जो करली ब्रैकेट के बाद लगाते हैं, आप इसे लगा भी सकते हैं या तो नहीं भी लगा सकते हैं, ये भी ऑप्शनल होता है। देखिए, जैसे कि यहाँ पर एग्जाम्पल के थ्रू देखते हैं तो यहाँ पर आप देखिए यहाँ लिखा हुआ है public static void add, bracket में लिखा है इंट ए कॉमा इंट बी। तो यहाँ पर पब्लिक क्या हो गया, पब्लिक हमारा हो गया एक्सेसिबिलिटी मॉडिफायर, स्टैटिक हो गया मॉडिफायर, वॉइड हो गया रिटर्न टाइप, ऐड हो गया फंक्शन का नाम, method का नाम और इंट ए कॉमा इंट बी, ये हो गए हमारे पैरामीटर्स। ठीक है, तो ऐसे आपको एक method को डिफाइन करना है। Then यहाँ पर आप स्टार्टिंग कर ली ब्रैकेट, then closing कर ली ब्रैकेट, लास्ट में आप यहाँ सेमी कॉलन लगा सकते हैं अगर आपको लगाना होगा। Then जो भी लॉजिक होगा, जैसे यहाँ पर हम लोग ए और बी की वैल्यू को प्रिंट कर रहे हैं, उसका एडिशन परफॉर्म कर रहे हैं, तो system.out.println a plus b, a और बी की वैल्यू का सम होगा, then उसकी वैल्यू हमें आउटपुट के रूप में प्रिंट होगी। तो ये कहलाता है method का बॉडी पार्ट। ये method का मेन लॉजिक है। देखिए जो लाइन लिखा हुआ है ये method का लॉजिक है और ये देखिए स्टार्टिंग ब्रैकेट क्लोजिंग ब्रैकेट का जो बीच का आप जो भी पार्ट में कुछ भी लिखते हैं, ठीक है, तो वो method का लॉजिक कहलाता है। और स्टार्टिंग क्लोजिंग ब्रैकेट ये हमारा method का body कहलाता है और ये method का हमारा प्रोटोटाइप है।
ठीक है, इसमें ये पब्लिक हमारा एक्सेसिबिलिटी मॉडिफायर, स्टैटिक हमारा मॉडिफायर, वॉइड हमारा रिटर्न टाइप, ऐड हमारा method का नाम और ए और बी है हमारे method के पैरामीटर्स। ठीक है, तो ऐसे आप एक सिंपल method को डिफाइन कर सकते हैं। अगर आप चाहें जैसे कि पब्लिक स्टैटिक हमारे ऑप्शनल थे, आप केवल फंक्शन के साथ फंक्शन को डिक्लेयर करना चाहते हैं तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं वॉइड then add. यहाँ पर वॉइड इसका रिटर्न टाइप है, वो कुछ भी हो सकता है, आप उसको इंटीजर, वॉइड, फ्लोट जैसा भी चाहें आप ले सकते हैं, जो कि ये बताएगा कि जो भी आप method है यूज़ कर रहे हैं वो एग्जीक्यूट होने के बाद किस टाइप के वैल्यू को रिटर्न करेगा। ठीक है, और यहाँ पर ये body पार्ट है, ये भी ऑप्शनल होता है, आप यहाँ पर यूज़ कर भी सकते हैं तो ब्लैंक भी क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ देखिए method body में कोई भी लॉजिक नहीं लिखा हुआ है, तो ज़रूरत के अनुसार जैसा भी है आप उसको प्रोग्राम में यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये था फर्स्ट टाइप method का, method creating with body. ठीक है, चलिए अब हम लोग सेकंड देखते हैं, creating a method without body. मतलब अगर आपको किसी method को क्रिएट करना है विदाउट body तो आप उसको कैसे क्रिएट करेंगे। तो देखिए जैसे कि यहाँ लिखा हुआ है creating a method without body is called declaring a method या method डिक्लेरेशन। मतलब अगर आप किसी method को क्रिएट करते हैं विदाउट body, उस चीज़ को हम लोग method डिक्लेरेशन कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखिए आगे लिखा हुआ है technically this method is called abstract method. Technically हम लोग इस टाइप के जो method होते हैं उसको एब्स्ट्रैक्ट method क्रिएट करते हैं। और एक रूल होता है कि जब आप कोई भी method को एब्स्ट्रैक्ट method क्रिएट करते हैं तो उस method के नाम से पहले में हमको एब्स्ट्रैक्ट कीवर्ड का यूज़ करना होता है। अगर हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, method को डिक्लेयर कर रहे हैं, तो हमें उस method के लास्ट में सेमी कॉलन को भी लगाना कंपलसरी होता है। ठीक है, याद रखना है आपको, जब आप कोई भी method को विदाउट body क्रिएट करते हैं एब्स्ट्रैक्ट टाइप का, तो उसको एब्स्ट्रैक्ट लिखना कंपलसरी है। Then last में हमको उसको करली ब्रैकेट से क्लोज भी करना होता है। जैसे देखिए सिंटैक्स के थ्रू आपको बताया गया है abstract accessibility modifier, modifier return type, method का नाम, पैरामीटर लास्ट में सेमी कॉलन। ठीक है, तो ये एक नॉर्मल सिंटैक्स दिया हुआ है किसी भी method को डिक्लेयर करने का विदाउट body. जैसे कि एग्जांपल देखिए यहाँ लिखा है public native abstract void add int a comma b। तो यहाँ पर पब्लिक तो हमारा एक्सेसिबिलिटी मॉडिफायर हो गया, then native के बाद यहाँ लिखा है एब्स्ट्रैक्ट, तो एब्स्ट्रैक्ट हमारा मेन है मॉडिफायर। Then यहाँ पर है रिटर्न टाइप वॉइड, then यहाँ लिखा है ऐड और यहाँ है int a comma int b हमारे पैरामीटर्स। तो देखिए फंक्शन के रिटर्न टाइप से पहले यहाँ क्या लिखा हुआ है, एब्स्ट्रैक्ट। तो क्योंकि ये हमारा जो फंक्शन है विदाउट body वाला, ये एक एब्स्ट्रैक्ट फंक्शन है, इसके नाम से पहले हमको यहाँ पर एब्स्ट्रैक्ट लिखना होता है, लास्ट में सेमी कॉलन से टर्मिनेट करते हैं। वैसे ही और भी एग्जाम्पल दिया हुआ है जैसे कि एब्स्ट्रैक्ट वॉइड ऐड, तो ऐसे भी आप एक फंक्शन को क्रिएट कर सकते हैं। तो इस टाइप के फंक्शंस को हमको फिर डिफाइन करने की ज़रूरत नहीं होती है। ठीक है, तो अगर आपको विदाउट body वाले method को क्रिएट करना है तो आप इसको ऐसे क्रिएट करेंगे। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं Method invocation, method calling, method execution. मतलब method का हमको इन्वोक करना होगा या method को कॉल करना होगा या method को एग्जीक्यूट करना होगा, तो उसे हम लोग कैसे कर सकते हैं। देखिए जैसे कि यहाँ बताया हुआ है, sending cursor to a method body to execute its logic is called method invocation और कॉलिंग। मतलब जब हम लोग किसी भी method को एग्जीक्यूट करते हैं तो मतलब उसके method के body को एग्जीक्यूट करते हैं, मतलब उसके लॉजिक को एग्जीक्यूट करते हैं, तो उस चीज़ को हम लोग method इन्वोकेशन या method कॉलिंग कहते हैं। जैसे कि देखिए यहाँ पर सिंटैक्स के थ्रू बताया हुआ है, यहाँ method का नाम, then argument list, then semicolon, ये तीनों कंपलसरी पार्ट हैं, इसको आपको लिखना है किसी method को कॉल करने के लिए। पहले method का नाम, then argument list जो भी होगा, then semi colon. देखिए जैसे कि यहाँ बताया हुआ है, arguments are mandatory only if method has parameters else it should not pass. ठीक ना, मतलब जो भी यहाँ पर जो भी method का यहाँ पर आर्गुमेंट लिस्ट है ये तभी मैंडेटरी है जब यहाँ पर कोई आर्गुमेंट होगा, नहीं होगा तो हम उसको ऐसे भी लिख सकते हैं। ठीक है, जैसे कि देखिए यहाँ पर आर्गुमेंट मैंडेटरी होगा, ठीक ना, only arguments are mandatory only if methods has parameter else is. देखिए जैसे कि यहाँ बताया हुआ है, arguments are mandatory only if methods has parameter, method has parameter। देखिए जैसे कि यहाँ बताया हुआ है आर्गुमेंट्स are mandatory, जैसे कि देखिए यहाँ पे बताया हुआ है arguments are mandatory only if method has parameters else we should not pass. मतलब अगर किसी भी method में पैरामीटर है तो वो मैंडेटरी है, बट अगर नहीं है तो उसको हमको पास करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ठीक है, जैसे कि यहाँ पर जो आर्गुमेंट लिस्ट है, जैसे कि देखिए यहाँ पर बताया हुआ है arguments are mandatory only if method has parameter. मतलब अगर किसी method में कोई पैरामीटर है तो ही ये जो आर्गुमेंट है, आर्गुमेंट लिस्ट मैंडेटरी है, वरना आपको हमको उसकी यूज़ करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। जैसे कि एग्जांपल के थ्रू आपको यहाँ बताया हुआ है M1। ठीक है, M1 क्या है, हमारा एक method है जिसके अंदर कोई भी पैरामीटर नहीं है, बट अगर कोई पैरामीटर है तो उसको हम लोग को ऐसे लिखना है। देखिए इसे ऐड नाम का एक method है, यहाँ लिखा है 10, 20, तो 10 और 20 हमारे इन जो भी पैरामीटर्स यूज़ कर रहे हैं तो उसकी वैल्यू है, तो हम लोग उस पैरामीटर्स को ये वैल्यू पास कर रहे हैं। तो ऐसे जब हम लोग किसी method को कॉल करते हैं तो वहाँ पर इस method के साथ पैरामीटर की वैल्यू को भी पास किया जाता है। अगर पैरामीटर नहीं है तो डायरेक्टली हम केवल method then bracket लगा करके सेमी कॉलन लिखेंगे तो इससे भी हमारा method कॉल हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, ऐसे हम लोग किसी भी मेथड्स को कॉल कर सकते हैं। I hope आपको आज का ये वीडियो ट्यूटोरियल सीरीज का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स के थ्रू बता सकते हैं। अगर आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा तो हमारे वीडियोस को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा Share कर लें, और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया है तो technical notes को Subscribe बटन पर क्लिक करके Subscribe भी कर लें। So friends, thank you for watching this video. Bye.